हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सभी ठीक होंगे। स्वागत है आपका अपने चैनल cook with ANISHA में। मैं हूं आपकी दोस्त एंड होस्ट अनीशा। आज मैं आपके लिए best kitchen tips लेके आई हूं, जो कि 24 kitchen tips है, जो आपके समय और आपके पैसे की बहुत बचत करेगी और आपको एक स्मार्ट हाउस वाइफ बनाएगी। तो टिप्स नंबर वन है, बेलन को चार पाँच मिनट फ्रिज में रखने के बाद रोटियां बनाएं। इससे आटा बेलन पर बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। टिप्स नंबर टू, हर्ब्स को काटते समय उस पर थोड़ा सा नमक छिड़क लें, इससे वह इधर उधर नहीं फैलेगा। टिप्स नंबर थ्री, बेसन की बर्फ़ी में थोड़ी सी सूजी मिला लें, इससे बर्फ़ी दानेदार और टेस्टी बनेगी। टिप्स नंबर फोर, ग्रेवी वाली डिश बनाते समय उसमें टमाटर ज़रूर डालें, इससे सब्जी की ग्रेवी टेस्टी और स्मूथ बनती है। टिप्स नंबर फाइव, बाजरे या ज्वार में गर्म पानी डालकर आटा गूंधें, इससे रोटियां बहुत ही नरम बनेंगी। टिप्स नंबर सिक्स, अदरक लहसुन को ग्राइंड करते समय उसमें थोड़ा सा तेल व नमक डाल दें और फिर स्टोर करें, इससे वो लंबे समय तक फ्रेश रहते हैं। टिप्स नंबर सेवन, मिर्च के अचार में थोड़ी सी हींग डाल दें, इससे मिर्च का अचार खराब नहीं होगा, बहुत दिनों तक वो ताज़े बने रहेंगे। टिप्स नंबर एट, दही जमाते समय दूध में छोटा सा नारियल का टुकड़ा डाल दें, इससे दही दो तीन दिन तक ताज़ा रहेगी। तो फ्रेंड्स, टिप्स नंबर नाइन है, अगर किचन में कॉकरोच हो तो दो चम्मच आटे में दो चम्मच बोरिक एसिड और एक चम्मच चीनी मिलाकर पानी से आटा गूंध लीजिए और छोटी-छोटी गोल बॉल्स बनाकर जहां भी कॉकरोच आते जाते हैं वहां रख दें, कॉकरोच आना बंद हो जाता है। टिप्स नंबर टेन, सब्जी बनाते समय ध्यान रखें कि सभी सामग्री एक साथ बिल्कुल भी ना डालें, बल्कि जो चीज़ पकने में ज़्यादा समय लेता है उन्हें पहले थोड़ा सा पका लें, फिर दूसरी चीज़ें डालें। टिप्स नंबर इलेवन, किसी भी ग्रेवी का स्वाद बढ़ाने के लिए प्याज भूनते वक्त उसमें आधी छोटी चम्मच चीनी डाल दें। चीनी पिघल कर ग्रेवी को अच्छी कलर देगी और स्वाद भी बढ़ेगा। टिप्स नंबर ट्वेल्व, चींटियों से निजात पाने के लिए ट्यूबलाइट के पास दो तीन प्याज की गांठें लटका दें, इससे चींटियां दूर भाग जाती है। टिप्स नंबर थर्टीन, पापड़, चिप्स, कचरी आदि में बरसात के मौसम में नमी लग जाते हैं, इसके लिए इन्हें एक प्लास्टिक के पाउच में बांधकर फ्रिज में रख दें और तलने से कुछ ही मिनट पहले निकालें, इससे वो सुरक्षित बने रहते हैं। टिप्स नंबर फोर्टीन, खीर के लिए यदि बादाम भिगोना भूल गए हैं तो एक कप गर्म पानी में बादाम को तीस मिनट तक भिगो कर रखें, छिलका आसानी से निकल जाएगा।
टिप्स नंबर फिफ्टीन, हरी मटर को ज़्यादा दिनों तक फ्रेश रखने के लिए उनको छील कर जिपलॉक बैग में डालकर फ्रीजर में रखें। टिप्स नंबर सिक्सटीन, ग्रेवी के लिए मसाला पेस्ट बना रहे हैं तो उसमें प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन, खसखस को भिगोए हुए बादाम डालकर पीस लें और तेल में धीमी आंच पर भून लें। पैन के तेल छोड़ने पर निकाल लें। ठंडा होने पर पेस्ट को फ्रिज में रखें। यह पेस्ट एक सप्ताह तक खराब नहीं होता है और हमारा काम बहुत आसान हो जाता है। टिप्स नंबर सेवेंटीन, लाल मिर्च पाउडर को अधिक समय तक सुरक्षित रखने के लिए उसमें हींग का एक टुकड़ा डाल दें, लाल मिर्च खराब नहीं होगी। टिप्स नंबर एटीन, शक्कर का डिब्बा अगर खुला रह जाता है तो उसमें चींटियाँ लग जाती है। चींटियों से बचने के लिए डब्बे में पाँच छः लौंग डाल दें, चींटियाँ कभी भी नहीं आएंगी। टिप्स नंबर नाइनटीन, खीरे के छिलके में विटामिन ए और के भरपूर मात्रा में पाया जाता है। ये दो विटामिन स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छे होते हैं और साथ ही वजन घटाने में भी कारगर होते हैं, इसीलिए इन्हें छिलका के सहित ही खाएं। टिप्स नंबर ट्वेंटी, यदि दही वाले अरबी या दही वाले आलू बना रहे हैं तो उनमें नमक अंत में मिलाएं जब ग्रेवी पककर गाढ़ी हो जाए। पहले नमक डालने से दही फट जाता है और सब्जी का टेस्ट खराब हो जाता है। टिप्स नंबर ट्वेंटी वन, कोई भी रायता बनाते समय उस वक्त नमक नहीं मिलाएं, बल्कि सर्व करते समय नमक मिलाएं। ऐसा करने से नमक पानी छोड़ देता है और रायता पतला हो जाता है। Tips number twenty two, chilli flakes, tomato ketchup और मेयोनीज को मिक्स करके कर लीजिए, इससे आपका चिली मेयोनीज डिप बनके तैयार हो जाता है। टिप्स नंबर ट्वेंटी थ्री, पूड़ियों को बेलकर पहले दस मिनट के लिए फ्रिज में रख दें, इससे वह फ्राई करते वक्त ज़्यादा तेल नहीं सोखेंगी। टिप्स नंबर ट्वेंटी फोर, गुलाब जामुन बनाने के लिए डो बनाते समय उसमें दूध मिलाएं, इससे गुलाब जामुन नरम बनेंगे। तो फ्रेंड्स, ये आज के ट्वेंटी फोर टिप्स थे। तो आपको आज के टिप्स कैसे लगे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मेरे टिप्स अगर आपको थोड़े से भी यूज़फुल लगे हों तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियो मैं डालूं उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो मिलते हैं किसी नए रेसिपी या किसी नए टिप्स के साथ किसी नए वीडियो में। तब तक के लिए thank you for watching my video. जय माता।